नमस्कार, मैं Lakhan Salvi और आप देख रहे हैं daily Rajasthan. उदयपुर जिले की गोगुन्दा पंचायत समिति के युवा प्रधान Pushkar Teli ने पंचायती राज विभाग द्वारा दिल्ली में आयोजित कार्यशाला में अनुभव साझा किए। इस दौरान उनके साथ गोगुन्दा के सरपंच gagu lal meghwal भी थे। आपको बता दें कि आज दिल्ली के scope complex में राष्ट्रीय स्तर की कार्यशाला का आयोजन किया गया था, जिसमें देश के 16 राज्यों के जनप्रतिनिधियों ने Shyama Prasad Mukherjee ru-Arban Mission के तहत करवाए गए कार्यों के संदर्भ में अपने अनुभव साझा किए। आपको बता दें कि वर्ष 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Shyama Prasad Mukherjee national ru-Arban Mission launch किया था। स्थानीय आर्थिक विकास को बढ़ावा देना व बुनियादी सुविधाओं को आगे बढ़ाना इस मिशन का मुख्य उद्देश्य है। इसके तहत क्लस्टर बनाकर प्रत्येक क्लस्टर में दो ग्राम पंचायतों को शामिल किया गया था। इसमें उदयपुर जिले के गोगुन्दा को क्लस्टर बनाया गया और गोगुन्दा व दादिया ग्राम पंचायत को शामिल किया गया था। रू अर्बन मिशन की समीक्षा में पाया गया कि Rajasthan के उदयपुर जिले के गोगुन्दा क्लस्टर की दोनों ग्राम पंचायतों में विभिन्न योजनाओं का कन्वर्जेशन कर विकास कार्य करवाए गए, इसलिए यहां के प्रधान Pushkar Teli को कार्यशाला में आमंत्रित किया गया। प्रधान Pushkar Teli ने बताया कि रू अर्बन मिशन के तहत गोगुन्दा के बाईपास चौराहे पर एमपी लेड से सर्किल बनाया गया। वहीं जन सहभागिता से 11 लाख रुपए प्राप्त कर maharana pratap की अश्वारूढ़ मूर्ति भी लगाई गई। उल्लेखनीय है कि गोगुन्दा ऐतिहासिक गांव है। उदयपुर को बसाने वाले maharana udai singh का देहांत भी यहीं हुआ था। उनका अंतिम संस्कार भी गोगुन्दा के रानी राव तालाब के पास किया गया था, जहां उनकी छतरी बनी हुई है। उनके बाद maharana pratap का राज तिलक भी गोगुन्दा कस्बे के महादेव मंदिर के पास किया गया। maharana pratap ने अपना संघर्षमय जीवन यहीं बिताया। गोगुन्दा के पास mayara ki gufa को उन्होंने अपना आश्रय स्थल व शस्त्रागार बनाया। ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए पर्यटन के रूप में गोगुन्दा को विकसित करने के लिए राजतिलक स्थल पर कई विकास कार्य करवाए गए। रू अर्बन मिशन के तहत यहाँ एम्पी थिएटर, इको रेस्टोरेंट व रंगमंच का जीर्णोद्धार करवाया गया। राजतिलक स्थली की चार दीवारी पर maharana pratap की जीवनी का चित्रण किया गया। रू अर्बन मिशन के तहत गोगुन्दा के चौगान में सीमेंट की फर्श बनाई गई। maharana pratap कृषि व वनोपज गौण मंडी का निर्माण भी यहाँ करवाया गया। वहीं चौगान में होने वाले गणगौर मेले, धार्मिक समारोह व राष्ट्रीय पर्व के समारोह के लिए स्थायी स्टेज का निर्माण करवाया गया।
वर्तमान में इस स्टेज का निर्माण कार्य प्रगति पर है। वहीं बस स्टैंड भी स्वीकृत किया गया, जहां उसका निर्माण कार्य भी प्रगतिरत है। आपको बता दें कि ऐतिहासिक महत्व का स्थल होने के बावजूद गोगुंदा में बस स्टैंड नहीं था। बस स्टैंड के नाम पर यहां एक कमरा था जिसमें विंडो थी और वहां से यात्री टिकट प्राप्त कर सकते थे। लेकिन यहां से माउंट आबू, जोधपुर, रणकपुर, कुंभलगढ़ व नाथद्वारा जाने वाली बसें सड़क पर ही अनियंत्रित तरीके से खड़ी रहती थी। इसके बाद रू अर्बन मिशन के तहत यहाँ ये बस स्टैंड स्वीकृत किया गया और बस स्टैंड के निर्माण हो जाने से बसें यहाँ पे व्यवस्थित खड़ी रह पाएगी, वहीं यात्रियों को भी यहाँ पे सुविधाएं मिल सकेगी। इसके साथ ही मोटावीड़ा गांव में जनजाति विद्यार्थियों के लिए एकलव्य मॉडल रेजिडेंसी स्कूल स्वीकृत किया गया, जिसका निर्माण कार्य लगभग पूरा हो चुका है। यहाँ दूसरा सत्र संचालित किया जा रहा है। यहाँ महाविद्यालय का निर्माण करवाकर उसका संचालन भी शुरू कर दिया गया है। हालांकि वर्तमान में एक अलग भवन में इस महाविद्यालय का संचालन किया जा रहा है, लेकिन कुछ ही समय में इस महाविद्यालय में शिक्षण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। 24 जून को सुबह प्रधान Pushkar Teli ग्राम पंचायत के सरपंच gagu lal meghwal के साथ दिल्ली के लिए रवाना हुए और कार्यशाला में पहुंचकर प्रेजेंटेशन दिया। उन्होंने बताया कि कार्यशाला में उनकी प्रस्तुति को काफी सराहा गया। वहीं वहां मौजूद अन्य जनप्रतिनिधियों ने सवाल जवाब भी किए। कार्यशाला में पीएमओ के अधिकारी, केंद्रीय पंचायती राज मंत्री narendra tomar, पंचायती राज विभाग के सचिव व रू अर्बन मिशन के उच्च स्तरीय अधिकारी मौजूद थे। कार्यशाला के लिए रवाना होने से पहले हमने बात की प्रधान Pushkar Teli से, क्या कहा उन्होंने, सुनिए।
हमने जिस प्रकार नेशनल रूरल अर्बन मिशन में जो गोगुंदा में और दादिया में जो काम किए थे उसको लेकर आज हमें वहाँ पर प्रेजेंटेशन देने के लिए आमंत्रित किया गया है। तो हम और हमारे गोगुंदा के सरपंच साहब, हम आज दिल्ली इसका प्रेजेंटेशन देने के लिए आज दिल्ली जा रहे हैं। ये सौभाग्य हमें प्राप्त हुआ है और आने वाले समय में और गोगुंदा में क्या हम विकास के काम ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं, कर सकेंगे, ये वहाँ पर हम अपने विचारों को रखेंगे।
ए भाई सब्सक्राइब करो daily rajasthan चैनल को।
आप सभी daily rajasthan चैनल को सब्सक्राइब करो।